नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं Newsclick पर Khoj Khabar कार्यक्रम। ऐसा लगता है कि Modi जी के सितारे इन दिनों थोड़े गर्दिश में चल रहे हैं। जिस चीज़ का भी फीता काटते हैं, उद्घाटन करते हैं, उसका हुलिया ही खराब हो जाता है, चाहे ट्रेन हो या सड़क। और ऐसा लगता है कि जब इसे लेकर खबरें वायरल होने लगती हैं तो वे उतार देते हैं अपने सांसदों की टीम नफरत फैलाने के लिए। शायद सिर्फ इतनी ही वजह नहीं है, कहीं ना कहीं डर उन्हें Bharat Jodo Yatra से भी है, जिसका लगातार प्रचार प्रसार दूसरे ढंग से जनता के जनमानस पर हो रहा है। और इसी बीच हमें दिखाई देता है कि किस तरह से जो लोग दिन रात बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का नाम जपते हैं, अपने दफ्तरों में उनकी फोटो लगाते हैं, वे जब उन्हीं के सिद्धांतों के बारे में लोग बात करते हैं, जिन 22 प्रतिज्ञाओं के बारे में बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने अपने जीवन के अंतिम समय स्टैंड लिया था, उसकी बात करते हैं तो कोहराम मच जाता है। एक तरफ RSS मोहन भागवत कहते हैं कि जाति और आदि सबको छोड़ देना चाहिए, लेकिन वहीं जब इन 22 प्रतिज्ञाओं के बारे में बात होती है तब बवाल मचता है, हंगामा काटते हैं भाजपा के नेता, भाजपा के सांसद, और इसकी बलि चढ़ते हैं आम आदमी पार्टी के नेता, उन्हें इस्तीफा देना पड़ता है। इन तमाम सवालों पर हम आपसे आज अपने इस कार्यक्रम में चर्चा करने जा रहे हैं। आइए सबसे पहले पड़ताल करते हैं विकास के उस ढोल की जो 2014 से देश के हर कोने में मचाया जा रहा है, जिसे लेकर अच्छे दिनों का हवाला देकर प्रधानमंत्री Narendra Modi हमें और आपको और देश को लीड कर रहे हैं। इसकी ताज़ा मिसाल वंदे मातरम ट्रेन है। इसे जिस सज-धज के साथ, कैमरा, लाइट कैमरा एक्शन के साथ, अच्छी अच्छी ड्रेसों के साथ झंडे दिखा के Narendra Modi ने इसका उद्घाटन किया, महज कुछ ही दिनों में 6 और 7 तारीख को दो दुर्घटनाएं होती हैं। 30 सितंबर को इसका उद्घाटन होता है, Modi जी करते हैं, और उसके बाद गुजरात में ही आनंद में पहले गाय और फिर भैंस इससे भिड़ती हैं। पहले तो रेल मंत्री जी हमें और आपको समझाने आते हैं कि ऐसा भारत में बहुत आम है, ऐसा होता ही रहता है, इस पर बहुत हंगामा मचाने की जरूरत नहीं। लेकिन देखिए स्क्रीन पे आपको जो फोटो दिखाई दे रही है वह बता रही है कि यह ट्रेन कितनी मजबूत बनाई गई। शायद भारत की पहली ट्रेन होगी जो किसी भैंस या गाय से टकराने के बाद इस तरह से क्षतिग्रस्त हुई, इसका हुलिया ही बदल गया। और इसके बाद जो होता है वह तो और कमाल का। खुर्जा, बुलंदशहर, उत्तर प्रदेश के एक स्टेशन पर पांच घंटे चक्का जाम इस ट्रेन का, पहिए जाम हो जाते हैं, यात्रियों को उतारा जाता है, किसी और ट्रेन से उन्हें रवाना सफर किया जाता है। यानी ये जो विकास का ढोल है, जो फोटो ऑप है, इसकी पोल तुरंत ही चुटकियों में खुल जाती है। इस ट्रेन से जुड़ा एक बहुत अहम सवाल, अब खुर्जा में दनकौर स्टेशन में जो चार पाँच घंटे यह ट्रेन अटक गई, पहिए जाम हो गए, और इससे पहले जिस तरह से गाय, भैंस, बकरी, उसने इसकी डेंटिंग पेंटिंग खराब की। अगर रेल मंत्री का कहना है कि यह आम घटना है, ऐसी होती रहती है, तब जरा आप ही सोचिए ऐसा कैसे संभव है कि इस छोटी सी घटना पर रेल विभाग गाय भैंस पालकों यानी पशु पालकों के खिलाफ एफआईआर करता है। है ना अपने आप में बेहद दिलचस्प वाकया ये। दरअसल यह है भारत का विकास जो Modi सरकार के राज में हो रहा है। विकास और भ्रष्टाचार मुक्त भारत की यह दूसरी तस्वीर है जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रही है। यह है Purvanchal Expressway की तस्वीर। पिछले साल 16 नवंबर को इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री जी ने किया था, बहुत दमखम के साथ किया था। 22-23 हजार करोड़ रुपए देश की जनता की जेब से जो वसूले थे वे खर्च किए गए इस एक्सप्रेस-वे में। अब आप देखिए, ये जो तस्वीर है यह बता रही है कि कितना कम भ्रष्टाचार हुआ। चार पांच दिन की बारिश में यहां पर सुल्तानपुर के पास यह हाईवे पंद्रह फीट गड्ढा बन गया। इसमें कई वाहन क्षतिग्रस्त हुए, वह इसमें गिर गए और पूरे डैमेज कंट्रोल में आई योगी सरकार ने रातों रात चुटकियों बजाते इस पर पूरी की पूरी मलहम पट्टी कर दी। लगातार काम करके इसे ऐसे कर दिया कि मानो कहीं से खबर ना आए। लेकिन खबरें जनाब ऐसी छुपती कहाँ हैं। यह खबर सामने आई, चार पांच लोग घायल हुए थे और जो बहुत बड़ा सवाल यह एक्सप्रेसवे पूछ रहा है Modi सरकार से, योगी सरकार से कि जनाब आपने जब उद्घाटन किया था तब आपने कहा था कि ड्रोन कैमरे से निगरानी रखी गई है, ये जो भ्रष्टाचार की इंतहा है कि एक साल भी पूरा नहीं हुआ, पंद्रह फीट का गड्ढा बनता है, सड़क पूरी की पूरी बैठ जाती है, यह पैसा गया कहाँ? अब आप देखिए, ये नितिन गडकरी साहब हैं, यह बता रहे हैं कि योगी सरकार में उत्तर प्रदेश में जो सड़कें बनी हैं उनकी तुलना अमेरिका से कर रहे हैं जनाब। अब पता नहीं अमेरिका में यह पंद्रह बीस फुट के गड्ढे कितने साल में सड़कों पे एक्सप्रेसवे में बने हैं। यह है विकास का हाल।
And I always remembering the word of American President John Kennedy that American roads are not good because America is rich, but America is rich because American roads are good. The prosperity is coming from the road. And already I promised Yogi ji that before end of 24, we will make the infrastructure, the road infrastructure of the Uttar Pradesh equivalent to USA.
सिर्फ इतना ही नहीं, पूरी की पूरी अर्थव्यवस्था रसातल में है। एक तरफ बेइंतहा भ्रष्टाचार है। हमने देखा कि कर्नाटक में 40% की जो कमीशन है, जो भ्रष्टाचार है, वह एक पब्लिक डिस्कोर्स में, यानी जनता बोल रही है कि हर एक प्रोजेक्ट में, हर एक परियोजना में 40% भाजपा के मुख्यमंत्री को जाता है। लेकिन मामला सिर्फ उतना ही नहीं है। अब आप देखिए, आरबीआई और वर्ल्ड बैंक दोनों ने भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है, सकल घरेलू उत्पाद वृद्धि दर, उसे एक फीसदी कम किया है। रुपया तो बेचारा गिरा ही जा रहा है, 82 और उससे ज्यादा। कहां पहुंचेगा, कहां तक यह गिरावट जाएगी, किसी को पता नहीं। यानी हमारा आपका देश का विदेशी मुद्रा कोष लगातार कम हो रहा है। और हां, वर्ल्ड बैंक ने यह भी बताया है कि 2020 में 5.6 करोड़ भारतीय नागरिक गरीबी रेखा से नीचे गए हैं। और दोस्तों, चुनाव का जो मौसम है वह तो गजब ही ढा रहा है। गुजरात में चुनाव है और उसे लेकर जिस तरह की घोषणाएं Modi सरकार या खुद प्रधानमंत्री Narendra Modi कर रहे हैं, एक तरफ वह कर रहे हैं और दूसरी तरफ जिस तरह से कमान संभाली हुई है आम आदमी पार्टी के नेता, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal ने, वह बता रहा है कि गुजरात चुनाव जबरदस्त घमासान का चुनाव होने वाला है। एक तरफ केंद्र सरकार चुनाव आयोग और बाकी जगह कहती है कि फ्री बीज को रोका जाए, इसकी घोषणाओं को रोका जाए, यानी जनता को मुफ्त देने की जो घोषणाएं सरकारें कर रही हैं उस पर लगाम लगाई जाए। लेकिन देखिए, यह जो आंकड़ा है यह अपने आप में बहुत कुछ कह रहा है। पिछले छह महीनों में, महज छह महीनों में अस्सी हजार करोड़ रुपए की परियोजनाओं की मोदी जी गुजरात को लेकर या तो घोषणा कर चुके हैं, उद्घाटन कर चुके हैं, या फिर वह पाइपलाइन में है जिसके बारे में पब्लिक डोमेन में जानकारी है। और ऐसे में Arvind Kejriwal जी कैसे पीछे रहेंगे? उन्होंने तो सीधे ही सीधे पंजाब की तर्ज पे गुजरात की महिलाओं को आकर्षित करने के लिए कहा कि वह हर वह एक भाई हैं और भाई महिलाओं की रक्षा करने आगे आ गया है, एक हजार रुपए वह देने जा रहे हैं। और साथ ही साथ उन्होंने जबरदस्त घोषणा की कि सीधे भगवान ने उन्हें भेजा है। उन्होंने अपना जन्मदिन कृष्ण जन्माष्टमी को बता दिया, जिसे लेके काफी विवाद चल रहा है। और उन्होंने यह भी कहा कि वह कृष्ण हैं और गुजरात में कंसों का वध करने आए हुए हैं। इससे एक बात बहुत साफ है कि गुजरात चुनाव बहुत खास है और इसे लेकर जिस तरह की घोषणाएं, जिस तरह का कार्ड खेला जा रहा है, वह भारतीय लोकतंत्र की जो सेकुलर छवि है, जो धर्मनिरपेक्ष छवि है, उसे लेकर बहुत खतरनाक है। इस सारे घमासान के बीच एक अहम डेवलपमेंट और हुआ है जिस पर चर्चा करना बेहद ज़रूरी है। दिल्ली के मंत्री राजेंद्र पाल गौतम, उन्होंने इस्तीफा दिया, अपना इस्तीफा पब्लिक डोमेन में डाला और उन्होंने साफ-साफ कहा, जितना कहा उससे ज़्यादा समझ आ रहा है, सुनाई दे रहा है, बहुत स्पष्ट है। उन्होंने कहा कि जिस तरह से बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने जो धम्म शिक्षा ली थी, जब बौद्ध धर्म अपनाया था, जो 22 प्रतिज्ञाएं की थी, वह देश के कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से है। यहां हम आपको बता दें कि 5 अक्टूबर को दशहरा के दिन दिल्ली में एक आयोजन हुआ था, धम्म दीक्षा दी गई थी, सैकड़ों की तादाद में लोग जुटे थे और उसमें अंबेडकर के प्रपौत्र राजरतन अंबेडकर ने यह प्रतिज्ञाएं लोगों को दिलवाई थीं। यह सब कुछ सबके सामने हुआ था, ऐसा कुछ नहीं जो छिपा हुआ है। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर ने खुलेआम कहा था कि वह पैदा तो हिंदू हुए थे, वह मरना हिंदू नहीं चाहते हैं। इसकी ठोस वजहें हैं और उन्होंने इन 22 प्रतिज्ञाओं में खुलकर कहा था कि जो लोग भी बौद्ध धर्म में विश्वास रखते हैं वह हिंदू देवी देवता में विश्वास नहीं रखेंगे। यह सब कुछ कई सालों से ऐसे ही होता आया है। लेकिन अब आप देखिए कि इसके बाद भाजपा ने जिस तरह से नफरती कार्ड खेला, गंदगी फैलाई, उससे दो चीजें बहुत साफ हुई। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर को जितना भी वो अपनी मुट्ठी में करने की कोशिश करें, वे नहीं कर सकते, क्योंकि यह सुलगती हुई आग है जो जातिवाद को खत्म करती है, मनुस्मृति को खत्म करती है। और शायद जिस तरह की गंदगी भाजपा के नेता, भाजपा के सांसद इस पूरे मुद्दे पर मचा रहे हैं, जिस तरह से मोहन भागवत RSS प्रमुख खुलकर कहते हैं एक तरफ कि जातिवादी छोड़ देनी चाहिए, इस पर चिंता नहीं करनी चाहिए, वहीं दूसरी तरफ ठीक उनकी नाक के नीचे जातिगत गंदगी उनके ही लोग मचाते हैं। और दोस्तों, शायद यही वजह है कि इस सारा जो रायता ये फैलाया है, इसमें नफरती छौंक देने के लिए भाजपा ने अपने सांसद प्रवेश सिंह वर्मा को उतारा है, RSS ने अपने लोगों को उतारा है, जो खुलेआम देश की राजधानी दिल्ली में मुसलमानों के कत्लेआम की बात कर रहे हैं।
ये रेड़ियां लगा रहे हैं, इनके रेड़ी से सब्जी खरीदने की जरूरत नहीं है। ये मांस मच्छी की दुकान खोलते हैं, वहां पर एमसीडी को बोलकर जिनके पास लाइसेंस नहीं है सबको बंद कराने की जरूरत है। ये लोग रेस्टोरेंट खोलते हैं, संपूर्ण बहिष्कार। जहां जहां ये आपको दिखाई दे, मैं कहता हूं अगर इनका दिमाग ठीक करना है, इनकी तबीयत ठीक करनी है, तो एक ही इलाज है, वो है संपूर्ण बहिष्कार। आप इस बात से सहमत हो? हाथ खड़ा करके बोलो सहमत हो तो, और मेरे साथ बोलो, हम इनका संपूर्ण बहिष्कार करेंगे, हम इनके दुकान रेडियो से कोई सामान नहीं खरीदेंगे, हम इनको कोई मजदूरी नहीं देंगे। आप एक काम कर लेना बस, ये इनका इलाज है।
यह अकारण नहीं है, इसका सीधा सीधा ताल्लुक है कांग्रेस की, Rahul Gandhi के नेतृत्व में चल रही Bharat Jodo Yatra से है, क्योंकि हमें और आपको दिखाई दे रहा है कि Bharat Jodo Yatra एक बड़ी संख्या को प्रभावित कर रही है। जिस तरह से अमन और भाईचारे की बात हो रही है, उसने इन नफरती सांप्रदायिक लोगों को परेशान कर दिया है, इनकी रातों की नींद हराम कर दी है। और शायद यही वजह है कि यह दोबारा ध्रुवीकरण करने पर उतारू नजर आ रहे हैं। अंत में दो अहम खबरों के बारे में संक्षेप में चर्चा। एक अहम रिपोर्ट आई है जिस पर आपका, हमारा, देश का, दुनिया का ध्यान देना बेहद ज़रूरी है। इस रिपोर्ट का सीधा ताल्लुक है 2020 में दिल्ली में जो सांप्रदायिक हिंसा फैलाई गई थी, जो साजिश थी, उसे लेकर। यह रिपोर्ट दिल्ली पुलिस, दिल्ली सरकार, मीडिया, गृह मंत्रालय को सीधे सीधे कटघरे में रखती है। यह रिपोर्ट तैयार की चार पूर्व जजों ने, जिसमें सुप्रीम कोर्ट के पूर्व जज जस्टिस मदन लोकूर हैं, वे अध्यक्ष थे इस टीम के। दिल्ली उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश जस्टिस एपी शाह, दिल्ली उच्च न्यायालय के पूर्व जस्टिस आर एस सोढ़ी, पटना उच्च न्यायालय की पूर्व जज जस्टिस अंजना प्रकाश और पूर्व केंद्रीय सचिव J K Pillai. Uncertain justice, a citizen committee report और नॉर्थ ईस्ट दिल्ली वायलेंस 2020, 171 पन्नों की रिपोर्ट है ये। तीन हिस्सों में इसे बांटा जा सकता है। मैं सिर्फ आपके साथ साझा करूंगी इस कमेटी ने मीडिया के बारे में जो कहा। इसमें जो तफ्तीश की है उसमें बहुत खुलकर बहुत डिटेल रिपोर्ट है, मौका मिले तो ज़रूर देखिएगा। इसमें कमेटी ने 2019 दिसंबर 2019 से लेकर फरवरी 2020 तक देश के छह प्रमुख टीवी न्यूज़ चैनलों में 500 घंटे से अधिक की जो कवरेज की गई, रिपोर्टिंग की गई, उसका अध्ययन किया। दो अंग्रेजी के चैनल रिपब्लिक और टाइम्स नाउ, हिंदी के चार, Aaj Tak, Zee News, India TV, Republic Bharat. और उन्होंने पाया कि किस तरह से इन मीडिया चैनलों ने जानबूझकर मुसलमानों के खिलाफ नफरत का एजेंडा फैलाया, किस तरह से इन चैनलों ने नागरिकता संशोधन कानून के खिलाफ जो आंदोलन चल रहा था, anti CAA, anti NRC, Shaheen Bagh वाला आंदोलन, इसे गलत ढंग से, विद्वेषपूर्ण ढंग से पोर्ट्रे किया गया। और तो और इस रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि दिल्ली पुलिस ने 23 फरवरी 2021 को जिस तरह से नेताओं ने सांप्रदायिक जहर उगला, उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की। इस रिपोर्ट में केंद्रीय गृह मंत्रालय के साथ साथ दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal पर भी गंभीर सवाल उठे हुए। यह सवाल इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जिस समय हम आपसे बात कर रहे हैं उस समय हम जानते हैं कि बड़ी संख्या में नौजवान छात्र छात्राएं, एक्टिविस्ट जेल में सड़ रहे हैं, कैद किए गए हैं, उन पर आरोप लगाया गया है सांप्रदायिक हिंसा का, जबकि यह रिपोर्ट बताती है कि यह सांप्रदायिक हिंसा एक साजिश थी, सत्ता, पुलिस और मीडिया उसमें शिरकत कर रही थी। एक दूसरी अहम खबर, पिछले दिनों देश की राजधानी दिल्ली के प्रेस क्लब में एक अहम बैठक का आयोजन किया गया। इसमें भीमा कोरेगांव मामले में जो कैदी हैं, पंद्रह कैदी, उनके साथ साथ बाकी जो पॉलिटिकल प्रिजनर्स हैं उनकी रिहाई की मांग हुई और उनके परिजनों को बुलाया गया। इसमें खालिद सैफी की पत्नी नरगिस सैफी और जीएन साई बाबा की पत्नी वसंता सहित अनेक लोगों ने अपने विचार रखे और ये सारे विचार बहुत साफ थे। यह सारे लोग यह कहना चाह रहे थे कि देश में जो लोग नफरत फैला रहे हैं उनके खिलाफ कहीं कार्रवाई नहीं, लेकिन ये तमाम बुद्धिजीवी और एक्टिविस्ट जो आंदोलनों से जुड़े हुए हैं इनकी रिहाई के बारे में बात नहीं हो रही। ये जो दोनों अहम घटनाएं हैं यह बता रही हैं कि देश में अभी भी लोकतंत्र की आस जिंदा है और एक तरफ जहां Bharat Jodo Yatra को लेकर बड़े पैमाने पर लोकतांत्रिक और कॉन्स्टिट्यूशन संविधान में विश्वास रखने वाले लोगों में आस बंध रही है, वहीं दूसरी तरफ जो बुनियादी और बेहद ज़रूरी सवाल हैं वे एक बार फिर मुखर हो रहे हैं। शुक्रिया।